घर्षण के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, पूछा गया है स्थैतिक घर्षण, सीमांत घर्षण और गतिक घर्षण में किसका मान अधिक होता है? तो हमने बताया था घर्षण तीन प्रकार के होते हैं, स्थैतिक घर्षण इसे बोलते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन, सीमांत घर्षण लिमिटिंग फ्रिक्शन और गतिक घर्षण डायनेमिक फ्रिक्शन, तीन होता है। इससे संबंधित हमने एक ग्राफ खींच करके आपको बताया था। ये मान लीजिए घर्षण बल है और ये आपके द्वारा, ये आपका, आपके द्वारा लगाया गया बल है और यहाँ पे आपका घर्षण बल है। हम ग्राफ खींचते हैं दोनों के बीच में, ग्राफ आपका ऐसे जाता है, एकदम ऊपर जाएगा, वहां से हल्का सा डाउन होगा, फिर स्ट्रेट लाइन, ऐसे ग्राफ जाता है। तो हम कहते हैं कि ये आपका स्टैटिक फ्रिक्शन होता है, स्थैतिक। इसके बाद ये आपका डायनेमिक फ्रिक्शन होता है, गतिक घर्षण। और जहां पर ये स्थैतिक घर्षण से, स्थैतिक घर्षण से गतिक घर्षण में परिवर्तित होता है, कन्वर्ट होता है, उस समय के वैल्यू को बोलते हैं हम लोग सीमांत घर्षण। सीमांत मतलब लिमिटिंग। तो लिमिटिंग फ्रिक्शन पे आप देखिए, यहाँ पर जो फ्रिक्शन की वैल्यू आपको दिख रही है सबसे मैक्सिमम दिख रही है। तो हम जानते हैं कि लिमिटिंग फ्रिक्शन का मान सीमांत घर्षण का मान सबसे ही अधिक होता है। याद रखिए, म्यू लिमिटिंग फ्रिक्शन का ज्यादा होता है स्टैटिक फ्रिक्शन से और इसका ज्यादा होता है काइनेटिक फ्रिक्शन से या डायनेमिक फ्रिक्शन से। तो तीन होते हैं, लिमिटिंग फ्रिक्शन, स्टैटिक फ्रिक्शन और डायनेमिक फ्रिक्शन। तो सबसे अधिक मान किसका होता है? सीमांत घर्षण का। यदि पूछा है सबसे कम किसका होता है तो गतिक घर्षण का मान सबसे ही कम होता है। ग्राफ आपको याद होना चाहिए, ऐसे ग्राफ होता है। पूछा गया है अगला क्वेश्चन, स्थैतिक घर्षण गुणांक, इसको बोलता हूँ म्यू एस। एस का मतलब होता है स्टैटिक। स्थैतिक घर्षण गुणांक और घर्षण कोण के बीच में क्या संबंध होता है? तो आप जानते हैं कि mu equal to tan lambda, या यहाँ पे इसको थीटा एस लिखा गया है, टेन लेमडा, लेमडा को हम लोग बोलते हैं घर्षण कोण। तो म्यू की जो वैल्यू होती है वो घर्षण कोण के टेंजेंट के बराबर होती है। तो घर्षण कोण लेमडा के बारे में आपको बताया गया था। ये मान लीजिए कोई रफ सरफेस है, इसके ऊपर कोई वस्तु रखी हुई है, इसका भार नीचे की तरफ कार्य करता है, प्रतिक्रिया बल ऊपर की तरफ काम करती है। यदि आप इस दिशा में बल लगाते हैं तो इसी दिशा में क्या होगी? गति उत्पन्न होगी, गति उत्पन्न होगी। तो घर्षण बल क्या होता है? गति के विपरीत दिशा में, गति इधर होगी तो घर्षण बल इस दिशा में कार्य करता है।
घर्षण बल इस दिशा में काम करेगा। तो इसका मतलब घर्षण बल यहाँ पे हो जाएगा म्यू आर, कैपिटल एफ से लिखते हैं, एफ इक्वल टू होता है क्या, म्यू आर। तो देखिए ये म्यू आर है, म्यू मतलब घर्षण बल एफ, और ये है प्रतिक्रिया बल आर। तो प्रतिक्रिया बल और घर्षण बल का एक परिणामी होता है जिसे हम लोग परिणामी परिणामी बल कहते हैं। तो ये परिणामी बल यस है, तो यस परिणामी बल प्रतिक्रिया बल के साथ जितना कोण बनाता है इसे ही बोलते हैं हम लोग क्या, लेमडा। लेमडा को बोलते हैं घर्षण कोण। लेमडा क्या होता है, घर्षण कोण क्या होता है, परिणामी बल और प्रतिक्रिया बल के बीच का कोण होता है। और इसी लेमडा का जब हम लोग टेन ले लेते हैं तो वो म्यू के बराबर होता है। म्यू मतलब घर्षण गुणांक। पूछा जाता है घर्षण गुणांक किसे कहते हैं, तो घर्षण गुणांक म्यू इक्वल टू क्या होता है, एफ अपान आर. एफ मतलब फ्रिक्शन घर्षण, आर मतलब अभिलंब प्रतिक्रिया नॉर्मल रिएक्शन। अभिलंब घर्षण बल और अभिलंब प्रतिक्रिया के अनुपात को, रेशियो को म्यू घर्षण गुणांक कहा जाता है। तीसरा क्वेश्चन है, दो तलों के बीच घर्षण गुणांक किस पर निर्भर करता है, म्यू का मान किस पर निर्भर करता है, तो ये निर्भर करता है उसकी प्रकृति पर, तलों की स्वच्छता पर। जितना ही ज्यादा रफ सरफेस होगा, रफ मतलब जितनी ही ज्यादा गंदगी होगी उतना ही ज्यादा म्यू का मान होगा। तापमान पर निर्भर करता है और आर्द्रता, आर्द्रता मतलब ह्यूमिडिटी, पानी की मात्रा पर निर्भर करता है, ह्यूमिडिटी की मात्रा पर निर्भर करता है आर्द्रता। तो म्यू का मान इन चार चीजों पर निर्भर करता है, इसको आप लोग याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, घर्षण गुणांक और घर्षण कोण की परिभाषा बताइए। घर्षण गुणांक को लेते हैं म्यू से, म्यू का डिफिनीशन लिखना है तो म्यू इक्वल टू क्या होता है, एफ अपान आर, यानी घर्षण बल और अभिलंब प्रतिक्रिया आर के अनुपात को म्यू घर्षण गुणांक कहा जाता है। इसका मात्रक क्या होगा, एफ का मात्रक क्या होता है, न्यूटन, आर, आर मतलब प्रतिक्रिया, प्रतिक्रिया का मात्रक न्यूटन, तो दोनों न्यूटन जाएँगे तो म्यू का मान, म्यू का कोई मात्रक नहीं होता है और इसकी वैल्यू जो होती है वो जीरो से वन के बीच में लाई करती है। जीरो किसके लिए होगा, बहुत ही ज्यादा जो चिकना सरफेस होगा उसके लिए जीरो होता है, और वन किसके लिए होगा, जो सबसे ही ज्यादा रफ सरफेस होता है, रुच स्थल होता है, उसके लिए म्यू का मान वन होता है। फिर पूछा है घर्षण कोण, घर्षण कोण मतलब लेमडा, फिगर में थीटा एस से लिखा हुआ है। ये मान लीजिए कोई सरफेस है, ये आपको बता दिया गया है, ये सरफेस है, सरफेस से ये हो जाएगा इसका डब्लू, प्रतिक्रिया हो जाएगा आर। यदि आप इस दिशा में बल लगाते हैं, यदि उधर गति उत्पन्न होगी तो म्यू आर, म्यू आर को बोलते हैं फ्रिक्शन, घर्षण बल। एफ और आर के बीच का जो परिणामी बल होता है उसको यस से लिखते हैं। यस आर के साथ जो कोण बनाता है उसको बोलते हैं क्या, लेमडा, घर्षण कोण कहते हैं। तो घर्षण कोण क्या होता है, परिणामी प्रतिक्रिया यस और अभिलंब प्रतिक्रिया आर के बीच के कोण को घर्षण कोण कहा जाता है।
पांचवा, कौन सा बल घर्षण, कौन सा बल घर्षण बल स्व समायोजित होता है? सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स, समझिएगा कैसे होता है। जैसे मान लीजिए कोई वस्तु रखा हुआ है ऐसे, ये स्थैतिक अवस्था में, रुकी हुई अवस्था में, आपने इसके ऊपर एक बल लगाया, बल लगा के आप इसको दबा रहे हो, धक्का दे रहे हो, ये आपने बल लगाया एक न्यूटन का, तो यहाँ पे क्या होगा, इसके सरफेस के बीच में भी एक न्यूटन का बल उत्पन्न हो जाएगा। आपने बल को दो कर दिया, ये अपने आप दो हो जाएगा। इसको आपने तीन कर दिया, ये भी तीन हो जाएगा। धीरे धीरे इसकी वैल्यू को आप बढ़ाते जाते हैं, जैसे जैसे P का मान बढ़ता है वैसे वैसे F का मान बढ़ता जाता है। जैसे जैसे P का मान आप बढ़ाते हैं F का मान बढ़ते जाता है। इसका मतलब क्या है, ये सेल्फ एडजस्टिंग है, ये अपने आप चेंज हो रहा है। इसीलिए स्थैतिक घर्षण के केस में, स्टैटिक फ्रिक्शन के केस में म्यू के मान को, घर्षण बल के मान को सेल्फ एडजस्टिंग, स्व समायोजित कहा जाता है। तो देखिए लिखा जा रहा है कौन सा बल, घर्षण बल स्व समायोजित होता है, सेल्फ एडजस्टिंग होता है, तो स्थैतिक घर्षण बल स्व, स्व समायोजित होता है। अगला क्वेश्चन है कौन सा घर्षण बल न्यूनतम होता है? तो घर्षण बल को क्लासिफाई किया गया था दो प्रकार का, स्टैटिक और डायनेमिक, स्थैतिक और गतिक। गतिक घर्षण में भी दो, रोलिंग और स्लाइडिंग। तो जो रोलिंग फ्रिक्शन होता है उसमें घर्षण बल सबसे ही कम उत्पन्न होता है। रोलिंग का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए गाड़ी का पहिया यहाँ पे रखा हुआ है ऐसे, तो ये जब पहिया चलेगा तो ऐसे चलेगा, यानी ये घूमता हुआ, रोल करते हुआ चलता है, इसीलिए इसको बोलते हैं रोलिंग घर्षण, बेलन घर्षण। सातवां क्वेश्चन देखिए, क्या हम घर्षणहीन क्षैतिज तल में कूद सकते हैं? नहीं, घर्षणहीन में आप नहीं कूद सकते हैं, नहीं चल सकते हैं। जहां पे घर्षण नहीं होगा वहां पे आप चल नहीं सकते हैं। घर्षण बल जैसे बर्फ है, बर्फ के ऊपर यदि आप चलना चाहें तो आप चल नहीं सकते, वहां पे आप फिसल जाएंगे। तो जहां पर भी घर्षणहीन सरफेस होता है वहां पे हम चल नहीं सकते, हम वहां पे फिसल जाते हैं। अगला क्वेश्चन, दो किलो न्यूटन, दो किलोग्राम की एक वस्तु पर 10 न्यूटन का क्षैतिज बल लगाने पर वस्तु नहीं चलती, तो वस्तु का घर्षण बल कितना होगा? तो वस्तु का घर्षण बल देखिए क्या कहा गया है, एक वस्तु है जो दो केजी का है, एम जी यहाँ पे होता है, एम जी का मान दिया जाएगा टू जी हो जाएगा, यम का मान टू के जी तो टू जी, जी का मान दस रख दिए तो इसका मतलब बीस न्यूटन का है। तो ये जो वस्तु है ये आपका बीस न्यूटन का है, तो प्रतिक्रिया भी बीस न्यूटन का उत्पन्न होगा।
कहा गया है दो किलोग्राम की वस्तु पर दस न्यूटन का बल लगाने पर वह नहीं चलती है, यानी पी की वैल्यू दस लगा रहे हो तो ये चल नहीं रही है, इसका मतलब वो स्थैतिक अवस्था में है। तो उस समय जो घर्षण बल काम करेगा वो स्टैटिक फ्रिक्शन होगा। तो वस्तु पर घर्षण बल का मान कितना है? तो जब वो रुका हुआ है तो सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स होता है, आप 10 न्यूटन का फोर्स लगाएँगे तो 10 न्यूटन का ही उत्पन्न होगा। जब तक ये स्थैतिक अवस्था में रहेगा, जब तक ये स्थैतिक अवस्था में रहेगा तो इसका मान बढ़ता जाएगा। जब ये लिमिट, लिमिटिंग पे आता है, मैक्सिमम पे आता है, तो यहीं पे रुक जाएगा, यानी इम्पेंडिंग मोशन जहाँ से वो हिलना शुरू कर दे। इसके बाद जब वो वस्तु गति में आती है तो घर्षण बल का मान एक कांस्टेंट हो जाता है। तो याद रखिएगा कि म्यू का मान, घर्षण बल का मान स्थैतिक घर्षण के केस में चेंज होता जाता है और गतिक घर्षण के केस में कांस्टेंट हो जाता है। अगला क्वेश्चन, मोटर कार के टायरों पर अनियमित प्रक्षेप क्यों बनाए जाते हैं? आप ध्यान, आप ध्यान से देखते होंगे कि कार का जो पहिया होता है या गाड़ियों का जो पहिया होता है उस पर ग्रिप कटे होते हैं। ग्रिप आप देखते होंगे वहां पे कटा हुआ सरफेस होता है, तो वो ग्रिप क्यों काटे जाते हैं? ग्रिप इसलिए काटे जाते हैं ताकि घर्षण बल का मान बढ़ जाए। यदि आपने देखा होगा जब ग्रिप खराब हो जाता है तब वहां पे सरकना शुरू हो जाता है, स्लाइड करना शुरू कर देता है। तो टायर और घर्षण सड़क के बीच में घर्षण बल का मान बढ़ाने के लिए उस पे ग्रिप बना दिए हैं, इर्रेगुलर सरफेस, अनियमित प्रक्षेप उस पे काट दिए जाते हैं। यदि नहीं करेंगे तो क्या होगा, वो सरकना शुरू कर देगा। आपने देखा होगा जब हमारे गाड़ी का पहिया, जब हमारे गाड़ी का पहिया का ग्रिप खत्म हो जाता है तो वो वस्तु सरकना शुरू कर देती है, फिसलने का खतरा रहता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दसवां, बर्फ पर चलना क्यों कठिन है? आप जानते हैं कि बर्फ पर चलना इसलिए कठिन होता है क्योंकि घर्षण बल का मान जीरो हो जाता है, घर्षण बल का मान जीरो हो जाता है। अगला देखिए ग्यारहवां, घर्षण बल कम करने के लिए बॉल बियरिंग का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो देखिए बॉल बियरिंग आपने देखा होगा, बियरिंग आपने देखा होगा, बियरिंग का मतलब समझिए कि छर्रा, जैसे साइकिल में छर्रा हम लोग यूज करते हैं तो छर्रा कैसा होता है, वो गोल होता है, बॉल की तरह होता है, इसीलिए उसको बोलते हैं बॉल बियरिंग। तो वो बियरिंग क्यों यूज करते हैं, सोचिए, यदि बियरिंग नहीं होगा तो हमारा सरफेस और सरफेस तो वहां पे स्लाइड करना शुरू करेगा, यानी वहां पे जब स्लाइड करेगा, सरकेगा, तो वहां पे सर्पी घर्षण उत्पन्न होता है, सर्पी घर्षण। और जब हम बियरिंग को लगाते हैं तो वो रोल करता है, घूमता है, रोलिंग करता है, तो रोलिंग को हम लोग बोलते हैं आ, लोटनिक घर्षण, लोटनिक या बेलन घर्षण इसको बोलते हैं, लोटनिक घर्षण। तो होता क्या है कि जब आप बियरिंग लगाते हैं तो सर्पी घर्षण लोटनिक घर्षण में यानी स्लाइडिंग फ्रिक्शन रोलिंग फ्रिक्शन में कन्वर्ट होता है। इसीलिए बॉल बियरिंग में हम बॉल को लगा देते हैं। तो बॉल करता क्या है, बॉल स्लाइडिंग फ्रिक्शन को स्लाइडिंग फ्रिक्शन को रोलिंग फ्रिक्शन में कन्वर्ट करता है। और ये लाइन याद रखिएगा, सर्पी घर्षण का मान लोटनी घर्षण से कम होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मशीन में तेल या ग्रीस से घर्षण कम हो जाता है जबकि घड़ी में बढ़ जाता है, क्यों? तो देखिए गाड़ियों में क्या, मशीनों में क्या होता है, हमेशा गति होती रहती है, तो वो क्या करता है, दोनों के बीच में सरफेस और मेटल के बीच में एक फिल्म बना लेता है, तो इसी वजह से वहां पे घर्षण बल का मान कम हो जाता है। और घड़ी में क्या होती है, घड़ी घड़ी के सभी पार्ट्स में हमेशा गति नहीं होती है, तो वहां पे उस जिस जहां पे आप तेल को डालेंगे या ग्रीस को डालेंगे वो वहीं पे जम जाएगा, तो जमने से क्या होता है, घर्षण बल का वहां पे मान बढ़ जाता है। याद रखिएगा, मशीनों में तेल या ग्रीस डालने से घर्षण बल का मान कम हो जाता है। क्यों कम होता है? क्योंकि मशीन के सभी भागों जहां गति होती है वहीं पे तेल या ग्रीस लगाते हैं, तो मशीन के भागों में तेल या ग्रीस लगाने पर वहां पे एक फिल्म उत्पन्न होता है और वहां पे गति हमेशा रहती है, इसलिए मशीनों में तेल या ग्रीस लगाने से घर्षण बल का मान कम हो जाता है। और घड़ी में क्या है, घड़ी के सभी कंपोनेंट में हमेशा गति नहीं होती है, तो जब गति नहीं होगी आप उसमें किसी तेल को या ग्रीस को लगा देंगे तो वह घर्षण बल के मान को बढ़ा देगा, घर्षण बल कम करने के बजाय बढ़ा देगा। इसका मतलब घड़ी आपकी धीरे चलने शुरू हो जाएगी। इसीलिए घड़ी में तेल नहीं डालना चाहिए और मशीनों में हमेशा डालना चाहिए। ये क्वेश्चन आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, गाड़ी के रबर टायर की में पूरी हवा भरने से पेट्रोल की बचत होती है, क्यों? ध्यान से देखिएगा, आप जब अपनी गाड़ी के पहिए में जब पूरा हवा भर के चलेंगे तब क्या होता है, वो पूरा एरिया, जब वो पूरा टायर आपका हवा से भरा रहेगा तो वो एरिया ज़्यादा एरिया को कवर करेगा, ज़्यादा क्षेत्रफल को कवर करता है। और जब उसमें पूरा हवा नहीं भरा है तो वो कम क्षेत्रफल को कवर करता है। और जब ज़्यादा क्षेत्रफल को कवर करेगा यानी वो चिपक करके चलेगा, सरफेस ज़्यादा संपर्क में आएगा, और जब सरफेस ज़्यादा संपर्क में आएगा तो वहाँ पे घर्षण बल का मान ज़्यादा उत्पन्न होगा, तो हमें सरकने की चांसेस कम हो जाती है। इसीलिए जिस गाड़ी में हवा हवा कम होता है वो सरक जाती है, और जो गाड़ी में हवा कम नहीं होता, सही होता है, वो सरकती नहीं है।
इसके अलावा यदि किसी गाड़ी, यदि टायर में हवा कम होगा तो वहाँ पे इंजन को ज़्यादा काम करना पड़ता है, यानी आपकी एनर्जी की फ्यूल लॉस होता है वहाँ पे, पेट्रोल का या डीजल का नुकसान होता है। और जब आपकी गाड़ी में पूरी हवा भरी होती है तो वहाँ पर भार पूरा ट्रांसफ़र हो जाता है, टायर के थ्रू ज़मीन में ट्रांसफ़र हो जाता है, तो वहाँ पे इंजन को पूरा कार्य नहीं करना पड़ता, तो कुछ ईंधन की बचत भी होती है। तो ये क्वेश्चन हम लोग याद रखेंगे। तो ये क्वेश्चन नंबर बारह और क्वेश्चन नंबर तेरह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम लोग जरूर याद कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए क्या कहा गया है। कहा जा रहा है दो किलोमीटर दो किलोग्राम का एक गुटका छैंतीस से तीस डिग्री के कोण पर झुके हुए एक आनत तल पर रखा है। देखिए छैंतीस से तीस डिग्री पर झुके हुए एक तल पर एक गुटका ऐसे रख देना, एक ऑब्जेक्ट को रख देना है जो कि तीस डिग्री पर झुका हुआ है और इसका भार कितना दिया है दो के जी। तो यहाँ पर यम इंटू जी, ये यम यम इंटू जी होगा, यम की वैल्यू कितना दिया जा रहा है दो के जी। गुटके और तल के बीच का घर्षण गुणांक म्यू का मान, म्यू का मान दिया है 0.7, तो घर्षण बल कितना उत्पन्न होगा। यहाँ फिगर में देखिए, फिगर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह ऑब्जेक्ट रखा जा रहा है तो इसका भार एम जी नीचे की तरफ काम करेगा, ये 30 डिग्री है तो ये भी आपका 30 होगा। तो इस एम जी को हम लोग वियोजित करेंगे, रिजॉल्व करेंगे, तो इधर क्या हो जाएगा कॉस हो जाएगा, इसको इधर वियोजित करेंगे तो क्या हो जाएगा एम जी साइन थीटा। थोड़ा सोचिएगा, यदि ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ जाएगा घर्षण बल किधर काम करेगा ऊपर की तरफ। घर्षण बल का आप नियम जानते हैं, कूलाम का नियम, उसमें कहा गया है कि जिधर किसी वस्तु में गति होती है उसके विपरीत दिशा में, उल्टी दिशा में घर्षण बल काम करता है। तो घर्षण बल एफ का मान क्या हो जाएगा एम जी साइन थीटा। रखते हैं value F equal to M, M का मान देखिए दिया था, जी, जी का मान आप जानते हो 9.81, साइन थीटा, थीटा के स्थान पे क्या आएगा 30। तो हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, ये एफ की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं। तो F equal to M G sine theta, oh sorry, F equal to M G sine theta नहीं होगा, एफ इक्वल टू हो जाएगा, एफ इक्वल टू होता है म्यू इंटू आर, ठीक है, म्यू इंटू आर, और आर की वैल्यू हो जाएगी एम जी कॉस थीटा। तो आर की वैल्यू पहले आप सॉल्व करेंगे, अब म्यू की वैल्यू यहाँ दिया था 0.7, तो यहाँ पे हम रख देंगे 0.7, आर की वैल्यू एम जी, एम की वैल्यू टू, जी का मान nine point eight, cos theta, theta के स्थान पे 30। तो इसको सॉल्व करेंगे तो घर्षण बल का मान हम लोग निकाल सकते हैं।
अगला क्वेश्चन पंद्रह, दो संपर्क तल के बीच का घर्षण कोण, घर्षण कोण मतलब थीटा या थीटा, घर्षण कोण या लेमडा से भी लिखते हैं इसको, lambda equal to sixty degree है। तो इनके बीच का घर्षण गुणांक क्या होगा? घर्षण गुणांक मतलब म्यू, म्यू इक्वल टू क्या होता है? Mu equal to tan lambda, lambda की वैल्यू दी जा रही है सिक्सटी डिग्री, तो म्यू इक्वल टू हो जाएगा टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी का मान आप सभी लोग जानते हो रूट थ्री होता है। इसका मतलब म्यू का मान हम लोग निकाल सकते हैं, म्यू इक्वल टू हो जाएगा mu equal to root three, root three का मान one point seven three two होता है, तो म्यू की value one point seven three two हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, दो तलों के बीच घर्षण गुणांक, दो तलों के बीच घर्षण गुणांक रूट थ्री है, तो घर्षण कोण क्या होगा? तो घर्षण कोण आप जानते हैं म्यू इक्वल टू होता है टेन लेमडा, तो यहाँ पर लेमडा का रख दिया तो सिक्सटी डिग्री। देखिए यहाँ ये सिक्सटी था तो ये रूट थ्री आया, रूट थ्री है तो सिक्सटी आएगा। कैसे आ रहा है? थीटा की वैल्यू बस हम लोग याद रखेंगे, थीटा इक्वल टू होता है tan lambda, theta equal to tan lambda, mu equal to tan lambda. Mu की वैल्यू क्या होती है? घर्षण गुणांक, और लेमडा इक्वल टू क्या है? घर्षण कोण होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्रह, एक कार किसी समतल के मोड़ पर 20 मीटर पर सेकंड की चाल से मुड़ रही है, यदि टायर और सड़क के बीच घर्षण गुणांक इतना हो तो कार के पथ की त्रिज्या ज्ञात करें। ये देखिए, ये स्पेशल केस है कि जब किसी कार को हम लोग किसी सड़क पे ऐसे मोड़ते हैं, यहाँ पे कोई कार खड़ी है, इसको हम सड़क पे जब मोड़ते हैं तो उस समय उसका वेग जो होता है उसका फॉर्मूला होता है under mu into R G, या ऐसे याद रखेंगे V square equal to R into G, और इसमें म्यू घर्षण गुणांक दिया होगा तो म्यू से गुणा कर देंगे, V square equal to mu into R into G. जब किसी गाड़ी को हम किसी मोड़ पर मोड़ते हैं तो वेग वी स्क्वायर इक्वल टू होता है mu into R into G. तो म्यू की वैल्यू, म्यू की वैल्यू देख सकते हो आप, दिया हुआ है, म्यू की वैल्यू दिया है zero point five, R, R की वैल्यू आपको निकालना है, और जी, जी की वैल्यू टेन दिया है, सॉल्व कर सकते हैं। और वी की वैल्यू दिया था, वी फॉर्मूला हम लोग याद रखेंगे V square equal to mu R G. अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है खुरदुरे, अगला क्वेश्चन है, खुरदुरे क्षैतिज तल पर 20 20 किलोग्राम द्रव्यमान के गुटके को ठीक चलाने के लिए अंठानवे न्यूटन के बल की आवश्यकता होती है। तो घर्षण गुणांक का मान ज्ञात करें। म्यू का मान आपको निकालना है। क्या कहा जा रहा है? खुरदुरे क्षैतिज तल पर, खुरदुरे क्षैतिज तल पर 20 किलोग्राम द्रव्यमान के गुटके को चलाने के लिए, यहाँ पर देखिए 20 किलोग्राम है यम इंटू जी, यम का मान है 20 किलोग्राम, चलाने के लिए अंठानवे न्यूटन बल की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे P का मान दिया है कितना? अंठानवे न्यूटन। तो घर्षण गुणांक म्यू का मान निकालिए। तो यहाँ पे देखिए ऊपर हो जाएगा आर, और यहाँ P की वैल्यू है, इधर P बल इधर लगा रहे हैं तो गति इसी दिशा में होगी, तो म्यू आर इधर काम करेगा, F equal to mu into R. तो देखिए आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, एम जी, एम का मान पता है 20, जी का मान 9.8, तो ये हमने आर का मान निकाल लिया। म्यू, म्यू का मान आपको निकालना है, म्यू आर, जब वर्टिकल फोर्स को जीरो करेंगे तो R equal to M G होगा, आर की वैल्यू हमने निकाल लिया। अब इसको निकालेंगे, हॉरिजॉन्टल फोर्स को जीरो करेंगे तो म्यू आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, म्यू आर इक्वल टू हो जाएगा पी, पी का मान कितना दिया है अंठानवे, तो आर की वैल्यू पता है तो म्यू की वैल्यू आप निकाल सकते हो। तो ये क्वेश्चन हम लोग कर सकते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर अठारह, ये आसानी से आपसे हो सकता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, इसमें कहा गया है एक पिंड खुरदुरे क्षैतिज तल पर दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर से मंदन की गति कर रहा है। मंदन को हम लोग बोलते हैं रिटार्डेशन। जब किसी गाड़ी को हम लोग रोकते हैं, जब स्टार्ट करते हैं तो उसमें उसको एक्सेलरेट करते हैं, त्वरण प्रदान करते हैं, तो उसकी वेलोसिटी क्या होती है, बढ़ती है। और जब उसी गाड़ी को हम रोकते हैं तो उसकी वेलोसिटी क्या होती है, घटती है, तो उसको बोलते हैं डी एक्सेलरेशन, मंदन कहते हैं। तो कहा जा रहा है एक पिंड खुरदुरे क्षैतिज तल पर दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर की गति से मंदन कर रहा है, पिंड तथा तल के बीच घर्षण गुणांक क्या होगा? घर्षण गुणांक का मतलब होता है म्यू, म्यू का मान आपको निकालना है। तो आप जानते हैं एफ इक्वल टू क्या होता है, म्यू आर, और एफ इक्वल टू होता है M into A, M into A, और आर इक्वल टू क्या होगा, यम इंटू जी, तो यम से यम कैंसिल, यानी म्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए अपान जी। तो ए का मान दिया हुआ है, देखिए दो मीटर पर सेकंड, जी का मान पता है पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो म्यू की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं। यहाँ देखिएगा ये गलती किया गया है, इसमें गलती क्या है कि म्यू का कोई मात्रक नहीं होता, म्यू का कोई मात्रक नहीं होता। यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ये गलत है, ये गलत है। म्यू का मान हमेशा 0.2 आएगा, इसको ध्यान से देखिएगा। म्यू का मान 0.2 हमेशा 0 से 1 के बीच में आता है और इसका कोई मात्रक नहीं होता। मात्रक मतलब इसका कोई यूनिट नहीं होता। तो म्यू एक अनुपात है किसका, घर्षण बल और प्रतिक्रिया बल का, अविल-, अविलंब प्रतिक्रिया का। तो अति लघु उत्तरीय प्रश्न में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। किसी को दिक्कत है? हम्म, देखते हैं। हाँ, किसी स्टूडेंट को समस्या है? किसी स्टूडेंट को समस्या है? कोई बात नहीं। चलिए अब हम लोग लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पढ़ेंगे। ये क्या कहा गया है, देखिए कहा गया है स्थैतिक घर्षण के नियम को बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट है स्थैतिक घर्षण का नियम। तो देखिए घर्षण के तीन नियम हैं, स्थैतिक घर्षण का, सीमांत घर्षण का और गतिक घर्षण का। तीनों के अलग-अलग नियम होते हैं, वो तीनों नियम आपको पढ़ने हैं। और तीनों नियम को जब कंबाइंड कर देते हैं, जोड़ देते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं कुलाम का नियम। कुलाम का नियम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कुलाम का नियम आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। तो ये इसका नियम है, इसको आप लोग देख लेना। फिर पूछा गया है घर्षण शंकु से आप क्या समझते हो? तो घर्षण शंकु क्या होगा, देखो ये आपका रफ सरफेस है, इस पे किसी ऑब्जेक्ट को रखा गया है ऐसे, तो इसका प्रतिक्रिया ऊपर की तरफ काम करेगा, ये इसका हो जाएगा यस। यदि हम अब यस को पकड़ करके ऐसे रिवॉल्व करा दें, घुमा दें, तो क्या बन जाएगा, एक शंकु बन जाएगा। तो ये जो शंकु बनता है इसको बोलते हैं घर्षण शंकु बोलते हैं, कोन ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। तो कैसे डिफाइन करेंगे, जब आ, परिणामी प्रतिक्रिया यस को अभिलंब प्रतिक्रिया आर के सापेक्ष घुमा दिया जाए तो घुमाने से जो शंकु प्राप्त होगा उस शंकु को घर्षण शंकु, कोन ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, कहा गया है किसी पिंड के जब रुच क्षैतिज समतल पर रखना है, रखा है तो फिसलने और लुढ़कने के प्रतिबंध को समझाइए। Condition of sliding and toppling. ये बताया गया था कि जब कोई ऑब्जेक्ट, आ, सरकता है या लुढ़कता है तो उसके लिए क्या कंडीशन होते हैं, तो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि स्लाइडिंग और टॉपलिंग का क्या कंडीशन, क्या नियम होता है, ये आपको बताया गया है।
अगला क्वेश्चन देखिए, घर्षण बल से आप क्या समझते हो, यह कितने प्रकार का होता है, इसका वर्णन कीजिए, घर्षण बल का नियम बताइए। तो घर्षण बल का डिफिनीशन आप जानते हैं कि जब कोई दो वस्तु आपस में सापेक्ष गति करती है तो एक ऐसा बल उसके बीच में उत्पन्न होता है जो उसकी गति को रोकने का प्रयास करता है। इस रोकने वाले बल को ही घर्षण बल कहा जाता है। पूछा गया है कितने प्रकार का होता है, तो दो प्रकार का होता है, स्थैतिक घर्षण, गतिक घर्षण, एक और होता है सीमांत घर्षण। इसमें जब भी आपसे घर्षण बल के प्रकार पूछा जाएगा तो आप ग्राफ को जरूर खींचेंगे। ये आपका एफ हो गया, ये आर हो गया, ऐसे आप बढ़ाइएगा, ऐसे धीरे से कांस्टेंट। इसको आप लिख देना स्थैतिक घर्षण, स्थैतिक मतलब स्टैटिक। इसके बाद आपका होता है डायनेमिक, और ये जो मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे जो घर्षण बल का मान होता है उसको हम लोग लिमिटिंग फ्रिक्शन का केस कहते हैं। हम्म। फिर पूछा गया है घर्षण बल का नियम बताइए, तो नियम क्या होते हैं इसको हम लोग याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न को परिभाषित कीजिए, घर्षण कोण, घर्षण गुणांक, विश्राम कोण, रोलिंग फ्रिक्शन, रोलिंग घर्षण। तो ये सारा डिफिनीशन आप लोगों को याद होगा, इसको एक बार देख लीजिएगा। घर्षण कोण लेमडा, घर्षण गुणांक म्यू, विश्राम कोण अल्फा, इसे हम लोग एंगल ऑफ रिपोज कहते हैं। वह मिनिमम कोण जिसपे कोई ऑब्जेक्ट अपने आप नीचे सरकना शुरू कर देती है उसको विश्राम कोण अल्फा कहा जाता है। रोलिंग फ्रिक्शन कब होगा? जब कोई वस्तु दूसरी सतह के ऊपर रोल करती है, घूमती है, तो उस समय जो घर्षण बल कार्य करता है उसको रोलिंग फ्रिक्शन कहा जाता है। जैसे बियरिंग के केस में जब हम छर्रा यूज करते हैं, छर्रा क्या करता है, रोल करता है, तो वहां पे रोलिंग फ्रिक्शन जनरेट होगा। तो F equal to mu into R, तो म्यू इक्वल टू हो जाएगा एफ वन आर, तो ये इसका फार्मूला हो गया। घर्षण का दैनिक जीवन में क्या महत्व है, ये हमने आपको बताया था कि इसके कुछ फायदे भी होते हैं, कुछ नुकसान भी होता है। इसको आप लोग किताब से देखेंगे कि घर्षण बल के क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, घर्षण बल का दैनिक जीवन में क्या महत्व होता है। घर्षण ना हो तो हम चल नहीं पाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अभियांत्रिकी अनुप्रयोग में, अप्लाइड मैकेनिक्स में घर्षण की भूमिका पर प्रकाश डालिए। एक एक उदाहरण दीजिए जहां पर घर्षण हानिकारक और लाभप्रद दोनों होता है। तो यहाँ पे आपको लिखना यही है कि घर्षण का दैनिक जीवन में क्या महत्व है, इसके लाभ क्या हैं और इसकी हानियां क्या हैं, ये आप लोग लिख सकते हो।
अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट, कुलाम का नियम। कुलाम के नियम को बताइए। ये तीन नियम इसमें हैं, तीनों नियम को एकदम रट डालिए, ये आपको याद रख लेना है। क्या कहता है कि जो घर्षण बल उत्पन्न होगा वो हमेशा गति के विपरीत दिशा में उत्पन्न होता है और ये कभी भी आ, सतह पर निर्भर नहीं करता, ये उसके आकार पर निर्भर नहीं करता, ये हमेशा सरफेस के रफनेस पर, रुचता पर ही निर्भर करता है। तो ये घर्षण बल में कुलाम का तीन नियम है, तीनों नियम को याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन सेम रिपीट कर गया कि फिसलने और लुढ़कने के क्या प्रतिबंध होते हैं। फिसलना और लुढ़कना। अभी तक जो बताया गया है उसमें कोई समस्या किसी स्टूडेंट को?